जय हिंद साथियों, नमस्कार। ट्रिपल सी फरवरी 2024 एग्जामिनेशन के लिए आज चौथी क्लास है, जहां पर ट्रिपल सी के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके साथ हम डिस्कस करेंगे। ट्रिपल सी फरवरी 2024 के लिए जो मिशन सीरीज हम चला रहे हैं, जिसका एकमात्र उद्देश्य आप सभी को फर्स्ट टाइम में ही ट्रिपल सी एग्जाम टॉप कराना है, उसकी अगर आपने प्रीवियस तीन क्लासेस को मिस कर दिया है तो चैनल को विजिट कर लीजिए, वहां पर ट्रिपल सी मिशन सीरीज की प्लेलिस्ट मिल जाएगी, जहां से आप तीनों क्लासेस को जरूर अटेंड कर लीजिएगा। साथ ही साथ एग्जाम देने से पहले आप सभी लोग Abhay Excel Computer की ट्रिपल सी की महामैराथन क्लास को देखना मत भूलिएगा, क्योंकि वह एक क्लास आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वहां पर मैंने सारे टॉपिक्स को कंप्लीटली बहुत डिटेल से समझाया हुआ है, तो आप उसे जरूर देखिएगा। और एग्जाम में लिब्रे ऑफिस के काफ़ी सारे यूनिक क्वेश्चन देखने को मिलते हैं, इसीलिए आप लिब्रे ऑफिस की भी महामैराथन क्लास को देखना मत भूलिएगा, वह भी आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैंने सब कुछ कराया हुआ है, तो आप जरूर देख लीजिएगा। और जो भी क्रैश कोर्स में एनरोल करना चाहते हैं, वेबसाइट Abhay Excel dot com को विजिट करें, ज्वाइन करें और ट्रिपल सी एग्जाम को टॉप करें। तो टाइम वेस्ट ना करते हुए चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। आज का पहला प्रश्न है, जिसको ईमेल सेंड करना है उसका ईमेल निम्न में से किसमें लिखा जाएगा? बताइए। The email of the one to whom the email is to be sent will be written in which of the following, to, from, CC या फिर बीसीसी। बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। तो यहां पर सबसे पहला क्वेश्चन आपके लिए जानना इंपॉर्टेंट है कि ईमेल का फुल फॉर्म क्या होता है। सबसे सिंपल, लेकिन पूछता एग्जाम में, तो ईमेल का फुल फॉर्म क्या होता है? इलेक्ट्रॉनिक मेल। क्या होता है? इलेक्ट्रॉनिक मेल होता है ईमेल का फुल फॉर्म। और मेल भेजते हैं तो ईमेल एड्रेस कहां पर लिखते हैं? जो टू का सेक्शन होता है उसी में लिखते हैं। तो राइट आंसर यहां पर क्या हो जाएगा? टू। अब यहां पर एग्जाम में पूछता है कि भाई सीसी का फुल फॉर्म क्या है, एग्जाम में काफी बार पूछा है। तो सीसी का फुल फॉर्म होता है कार्बन कॉपी और बीसीसी का फुल फॉर्म है ब्लाइंड कार्बन कॉपी। ठीक है, दोनों नोट डाउन कर लीजिएगा, कार्बन कॉपी और blind carbon copy. Carbon copy में क्या होता है कि जब एक साथ कई लोगों को मेल भेजना होता है तो सीसी की मदद से भेजते हैं, तो सभी लोगों के पास मेल जाती है और सबको ये पता रहता है कि यह मेल और किसके पास भेजी गई है। लेकिन बीसीसी में हम मल्टीपल पर्सन्स को मेल सेंड कर सकते हैं, लेकिन वहां पर किसी को यह नहीं पता चलेगा कि यह मेल और किसके पास भेजी गई है। ठीक है, तो इस चीज को आप याद रखिएगा। अब नेक्स्ट, मनरेगा किससे संबंधित है? बताइए।
व्यापार से, पर्यटन से, रोजगार से या फिर नोटा। नोटा मतलब इनमें से कोई नहीं। तो बताइए मनरेगा से आप क्या समझते हैं? मनरेगा योजना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे गए हैं मनरेगा से संबंधित, जैसे कि मनरेगा कब लॉन्च हुआ, मतलब मनरेगा योजना कब आई, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो 22 मार्च 2005 को मनरेगा योजना पब्लिश की गई थी, है ना। और कहाँ पे हुआ है तो जानते हैं पार्लियामेंट ऑफ इंडिया, है ना, इंडिया के पार्लियामेंट से इसको पारित किया गया था मनरेगा योजना को। और एग्जाम में पूछता है इसका फुल फॉर्म क्या है, तो इसका फुल फॉर्म क्या है? महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना, Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act 2005 या फिर मनरेगा के नाम से इसको जानते हैं। और ये किससे संबंधित है? रोजगार से संबंधित है, आप जान गए होंगे। अब नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसका उपयोग डेस्कटॉप पर आइकन छिपाने के लिए किया जाता है? बताइए। Which of the following is used to hide icons on the desktop? Desktop icon disappear, hidden, hide shortcut या हाइड आइकन। क्या होगा इसका राइट आंसर? तो यहां पर राइट आंसर हो जाएगा हाइड आइकन। हाइड आइकन की मदद से डेस्कटॉप पर जो भी आइकन है उसको आप हाइड कर सकते हो, या शो आइकन का जो सिंबल होता है उस पर क्लिक हटा देंगे तो जो भी है वो हाइड हो जाएंगे। अब next, what is meant by PPF? PPF का फुल फॉर्म क्या है? काफी इंपॉर्टेंट है, बताइए। Public profile fund, public provident fund, private provident fund या नन ऑफ these. PPF तो पब्लिक प्रोविडेंट फंड होता है पीपीएफ का फुल फॉर्म, है ना। तो right answer option B, PPP. अब next, the shortcut key for unformatted text is control plus alt plus shift plus V. बताइए क्या अनफॉर्मेटेड टेक्स्ट की शॉर्टकट की control plus alt plus shift plus V होती है? तो यहां पर देखिए हम लिब्रे ऑफिस कैल्क ओपन कर लेते हैं और देखते हैं कि अनफॉर्मेटेड टेक्स्ट की शॉर्टकट की क्या है। अनफॉर्मेटेड टेक्स्ट का ऑप्शन कहाँ मिलता है? तो पेस्ट स्पेशल के अंडर में मिलता है। तो यहाँ पर जूम कर लेते हैं और जाएंगे एडिट मेनू में, यहाँ पेस्ट स्पेशल का सेक्शन है, यहाँ पर पेस्ट अनफॉर्मेटेड टेक्स्ट दिया गया है जिसकी शॉर्टकट की है control plus alt plus shift plus V, मतलब बिल्कुल सही है। और पेस्ट स्पेशल का शॉर्टकट है control plus shift plus V, ठीक है, याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। तो यहां पर इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन फर्स्ट ट्रू, ठीक है। अब next, निम्नलिखित में से कौन सा Libre Office Calc template file का एक्सटेंशन नहीं है? Which of the following is the extension name of LibreOffice Calc template file? Dot X L T M, dot O T S, dot O D S या डॉट एक्स एल टी एक्स? बताइए लिब्रे ऑफिस कैल्क टेम्पलेट का एक्सटेंशन तो डॉट ओ टी एस होता है। क्या होता है? डॉट ओ टी एस। और लिब्रे ऑफिस कैल्क की बात करें तो वहां पर होता है डॉट ओ डी एस। ठीक है, अब नेक्स्ट, एटीएम के पीछे सीवीवी नंबर कितने डिजिट का होता है? How many digit is the CVV number behind the ATM? मतलब सीवीवी नंबर कहां पर होता है? एटीएम के पीछे होता है, ये क्वेश्चन हमें बता रहा है। और कितने डिजिट का होता है ये हमसे पूछ रहा है, 6, 5, 4 या फिर 3। बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। देखिए सीवीवी का फुल फॉर्म भी एग्जाम में पूछता है, तो सीवीवी का फुल फॉर्म क्या होता है? Card verification value. क्या होता है? कार्ड वेरिफिकेशन वैल्यू, और 3 डिजिट का होता है। Option D is right. अब नेक्स्ट, टेलीग्राम के निर्माता कौन हैं? बताओ टेलीग्राम के निर्माता कौन है? Who is the creator of Telegram या founder of Telegram? John Koum and Brian Acton, Nikolai and Pavel Durov, Jack Dorsey या मार्क जुकरबर्ग। तो यहां पर इसका राइट आंसर होगा option B, Nikolai and Pavel Durov. ये दोनों भाई थे और इन दोनों भाई ने मिलकर टेलीग्राम का निर्माण किया था। अगर आपने भी टेलीग्राम पर हमें ज्वाइन नहीं किया है तो सर्च कीजिए Abhay Excel Computer और ज्वाइन कीजिए। वीडियो के नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक भी मिल जाएगी टेलीग्राम की, जहां पर आपको ट्रिपल सी का कंटेंट मिलता रहेगा। अब नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस शॉर्टकट कुंजी का उपयोग लिब्रे ऑफिस में किसी डॉक्यूमेंट से बाहर निकलने के लिए किया जाता है? बताइए क्या होगा इसका right answer? Control plus L, control plus W, control plus Q या कंट्रोल प्लस आर। बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। तो यहां पर बात की है लिब्रे ऑफिस डॉक्यूमेंट से बाहर निकलने की, है ना। तो यहां पर इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? कंट्रोल प्लस डब्ल्यू, है ना। मीन्स यहां पर जैसे लिब्रे ऑफिस ओपन है और वहां पर डॉक्यूमेंट भी ओपन है, स्प्रेडशीट भी ओपन है, तो वहां पर क्या है कि अगर हमें सिर्फ डॉक्यूमेंट से बाहर निकलना है तो कंट्रोल डब्ल्यू करेंगे और उससे हम बाहर आ जाएंगे। अगर कहता है लिब्रे ऑफिस से बाहर निकलना है तो कंट्रोल क्यू करते तो क्वाइट हो जाता, पूरा बंद हो जाता। ठीक है, अब नेक्स्ट, लिब्रे ऑफिस राइटर में सुपर स्क्रिप्ट की शॉर्टकट की क्या है? What is the shortcut key of superscript in LibreOffice Writer? Control plus shift plus B, control plus shift plus P या शिफ्ट प्लस पी या नन ऑफ these. बताइए। तो यहाँ पर देखिए हम ओपन करते हैं लिब्रे ऑफिस राइटर और आपको एक साथ कई ऑप्शंस बताते हैं ताकि क्लियर रहो कि किस चीज़ के लिए क्या शॉर्टकट की हम यूज़ करते हैं और कौन सा ऑप्शन किस मेनू में मिलता है। जूम कर लेते हैं, फॉर्मेट पे जाते हैं, टेक्स्ट पे जाते हैं, तो यहीं पर मिलेगा सुपरस्क्रिप्ट और सबस्क्रिप्ट का ऑप्शन। सुपरस्क्रिप्ट के लिए control plus shift plus P, देखिए सुपर तो पी और सब तो बी, है ना, ऐसे याद रखो, सुपर में पी तो control plus shift plus P, sub में बी तो control plus shift plus B, double underline के लिए कंट्रोल प्लस डी, इटैलिक के लिए कंट्रोल प्लस आई, बोल्ड के लिए control plus B, increase size के लिए कंट्रोल प्लस क्लोज ब्रैकेट और डिक्रीज साइज के लिए control plus open bracket, cycle case के लिए शिफ्ट प्लस एफ थ्री, है ना, ये भी ध्यान में रखिएगा, एग्जाम में पूछता है, बहुत बार पूछा गया है, ठीक है। तो ये सभी नोट कर लीजिएगा आप जब भी क्लासेस को देखिए, साथ में एक नोटबुक पेन जरूर रखिए। तो यहां पर राइट आंसर सुपरस्क्रिप्ट की control plus A plus P. अब नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किससे डिलीट किए गए मेल को रिकवर किया जा सकता है? Inbox, spam folder, junk folder या फिर ट्रैश। बताइए। Deleted mail can be recovered from which of the following? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ट्रैश। जो भी मेल आप डिलीट करते हो कहां पर स्टोर होती है? ट्रैश बॉक्स में जाकर स्टोर हो जाती है, ये आप नोट कर लीजिएगा। वहां से 30 डेज के अंदर आप रिकवर कर सकते हो। तो एक क्वेश्चन और पूछता है कि ट्रैश में कितने दिनों तक स्टोर रहती है डिलीट की गई मेल? तो 30 दिनों तक स्टोर रहती है, ठीक। अब इनबॉक्स में क्या होता है कि जो भी मेल आ रही है इनबॉक्स में स्टोर होती है। जंक क्या होता है? जंक मेल किसे बोलते हैं? तो जो अनचाही मेल है, जो कॉमर्शियल मेल है, है ना, जो अनवांटेड मेल है, वो कहलाती है जंक मेल या स्पैम मेल, ठीक है। अब नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सी मार्जिन लिब्रे ऑफिस राइटर में नहीं होती है? बताइए कौन सी मार्जिन लिब्रे ऑफिस राइटर में नहीं है? Which are the following is not a margin in LibreOffice Writer? Vertical, centre, horizontal या बॉटम? बताइए। तो सेंटर कोई मार्जिन तो है नहीं, है ना, तो राइट आंसर ऑप्शन बी। अब next, what is meant by ODS? ODS से क्या मतलब है? Open document system, open document spreadsheet या ओपन डबल स्प्रेडशीट या नन ऑफ these. बताइए क्या है फुल फॉर्म ओडीएस का?
तो इसका फुल फॉर्म होता है, देखिए कहीं आप देखते हो तो आपको मिलता है ऑपरेशनल डाटा स्टोर भी मिलता है, है ना, लेकिन यहाँ पर पूछा गया है किसके बारे में, ऑफिशियल, तो ओपन डॉक्यूमेंट सिस्टम, है ना, तो राइट आंसर ऑप्शन फर्स्ट। अब नेक्स्ट, बीसीसी का इस्तेमाल करके मेल में क्या अंतर आता है? What difference does using BCC make in mail? There is no difference. Can send the same mail to many people and no one will even know this message gets copied या नन ऑफ these. तो यहाँ पर देखिए पहला option this is there is no difference, तो ऐसा नहीं है कि कोई डिफरेंस नहीं आता, डिफरेंस आता है। This message get copies, message होता कॉपी होता, ये भी नहीं है। ये सेकेंड ऑप्शन सही है कि हम इसकी मदद से कई लोगों को मेल भेज सकते हैं और वहां पर किसी को भी नहीं पता रहेगा कि यह मेल और किसके पास भेजी गई है। ठीक है, तो बीसीसी समझ गए। अब नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा कानूनी रूप से हैकिंग करता है? कौन ऐसा है जो लीगल हैकिंग करता है? Cyber hacker, ethical hacker, non ethical hacker या नन ऑफ these? बताइए। तो यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा एथिकल हैकर। एथिकल हैकर कानूनी रूप से हैकिंग कर सकता है, मीन्स वो लीगल होता है, एथिकल हैकर कहते हैं। अब नेक्स्ट, पर्सनल कंप्यूटर की प्राथमिक मेमोरी में शामिल है। The primary memory of a personal computer consist of ROM only, RAM only, both RAM and ROM या नन ऑफ these. तो यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा क्या? ऑप्शन कौन सा? रोम एंड रैम दोनों होती हैं क्योंकि प्राइमरी मेमोरी का ही हिस्सा है रैम और रोम। रैम का full form random access memory और, अ, रोम का फुल फॉर्म क्या होता है? रीड ओनली मेमोरी। ठीक है, याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। और फिर जब आप इसके पार्ट के बारे में देखते हैं तो रैम के, अ, दो पार्ट हैं। कितने पार्ट हैं रैम के? दो पार्ट हैं। कौन सा? एस रैम और दूसरा डी रैम। और रोम के कितने पार्ट हैं? तो रोम के देखें तो तीन पार्ट हैं। कौन सा? P ROM, E P ROM, double E P ROM, है ना। एस रैम का full form static random access memory, D RAM का dynamic random access memory, P ROM का full form programmable read only memory, E P ROM का full form erasable programmable read only memory और डबल ई पी रोम का electrically erasable programmable read only memory. ठीक है, अब next, Windows plus C plus S shortcut key is used for screenshot in Windows 10। क्या विंडोज 10 में स्क्रीनशॉट के लिए Windows plus C plus S का उपयोग करते हैं? ट्रू या फॉल्स?
तो यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट ट्रू, बिल्कुल सही बात है, करते हैं। अब एक क्वेश्चन पूछा था कि क्या विंडोज 10 में चाइल्ड पेरेंट सेफ्टी फीचर होता है? तो हाँ बिल्कुल सही है, होता है वहां पर ऐसा फीचर। अब नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा कंप्यूटर के लिए अच्छा इंटरनेट नेटवर्क प्रदान करता है? LAN cable, optical fibre cable, twisted pair cable या इनमें से कोई नहीं। Which of the following provides good internet network for computer? बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। ये क्वेश्चन भी काफी इंपॉर्टेंट आप सभी के लिए। तो जो लैन केबल होती है ये कंप्यूटर के लिए सबसे अच्छा नेटवर्क प्रदान करती है। Option first is right, LAN cable. अब नेक्स्ट, व्यावसायिक रूप से उपलब्ध प्रथम माइक्रो प्रोसेसर चिप का नाम क्या था? What is the name of the first commercial available microprocessor chips? Intel 8008, Intel 4004, Intel 8080 या नन ऑफ these. तो पहला माइक्रो प्रोसेसर था ऐसा इंटेल 4004। सर 1970-1971 में इसको डेवलप किया था। कहीं पर 70 मिलता है, कहीं पर 71 मिलता है। तो किस कंपनी ने बनाया था? इंटेल कंपनी ने पहला माइक्रो प्रोसेसर डेवलप किया था जिसका नाम था इंटेल 4004 और ये आईबीएम कंप्यूटर में उपयोग किया गया था। अब next, the page in a presentation is made up of. Presentation का पेज कैसे बना होता है, किससे बना होता है? डेटाबेस से, स्लाइड से, सीट से या ऑल ऑफ the above. तो क्या होगा इसका राइट आंसर? तो जानते हैं, देखिए जैसा वर्ड डॉक्यूमेंट बनाते हो तो वहां क्या होता है, पेजेस होते हैं। स्प्रेडशीट में आ, क्या होता है, सीट्स होती हैं। और प्रेजेंटेशन किससे बना होता है, स्लाइड से बना होता है। तो right answer option B slides. Sheets से क्या होता है, कैल्क, है ना। डेटाबेस आपका बेस में चलता है। अब नेक्स्ट, फायरवॉल कंप्यूटर को अनाधिकृत पहुंच से बचाने के लिए एक दीवार है। A firewall is a wall to protect a computer from unauthorized access. True or false? बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। तो बिल्कुल सही बात है, फायरवॉल क्या है, कंप्यूटर का सुरक्षा घेरा है जो कंप्यूटर में अनाधिकृत पहुंच से बचाता है। मीन्स कंप्यूटर नेटवर्क में कोई भी अगर खतरा आ रहा है, कोई भी इलीगल चीज़ आ रही है तो उसको वहीं पर ब्लॉक कर देता है, रोक देता है। अब नेक्स्ट, एक नई तकनीक जो कृत्रिम दुनिया बनाने की क्षमता प्रदान करती है और लोगों के साथ बातचीत करती है उसे क्या कहा जाता है? A new technology which provides the ability to create an artificial world and have people interact with it is called alternative reality, virtual reality, 3D reality या नन ऑफ these. बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर? तो आपको पता है वीआर और एआर के बारे में। वीआर का फुल फॉर्म क्या होता है? वर्चुअल रियलिटी। और एआर का फुल फॉर्म क्या होता है? ऑगमेंटेड रियलिटी। क्या होता है? Augmented reality. तो यहां पर इसका राइट आंसर भी क्या होगा? वर्चुअल रियलिटी, जैसे हम आभासी दुनिया कहते हैं। क्या बोलते हैं? आभासी दुनिया कहते हैं। अब next, what is the meaning of M banking? M banking का क्या मतलब है? Managing banking, manage banking, mobile banking या नेट बैंकिंग? तो सिंपल सा क्वेश्चन है, एम बैंकिंग का फुल फॉर्म मोबाइल बैंकिंग होता है। Option C is right. अब नेक्स्ट, हैकर एक ऐसा इंसान होता है जो बिना आपकी अनुमति के आपके कंप्यूटर को एक्सेस कर सकता है। बताइए क्या ये बात सही है? A hacker is a person who can access your computer without your permission. तो हैकर भाई हैक करेगा तो परमिशन थोड़ी ना लेगा, है ना? परमिशन ही लेके कर रहा है तो हैकर कहाँ है आपका? तो ये बिल्कुल ट्रू है, ऑप्शन फर्स्ट इज राइट। अब नेक्स्ट, निम्न में से किसका उपयोग सेकेंडरी स्टोरेज के रूप में नहीं किया जाता है? Which of the following is not used as secondary storage? Magnetic disk, semiconductor memory, magnetic tape या हार्ड डिस्क ड्राइव। बताइए, सेकेंडरी स्टोरेज के रूप में नहीं उपयोग किया जाता है। तो देखिए मैग्नेटिक डिस्क का भी करते हैं, मैग्नेटिक टेप का भी करते हैं, एचडीडी का भी करते हैं। ट्रिपल सी में पूछता है कि भाई एचडीडी का फुल फॉर्म क्या है, तो हार्ड डिस्क ड्राइव होता है। तो राइट आंसर यहां पर क्या हो जाएगा? Option B, semiconductor memory. अब नेक्स्ट, लिब्रे ऑफिस राइटर में बुलेट ऑफ करने की शॉर्टकट की क्या है? F twelve, shift plus F twelve, control plus F twelve या नन ऑफ these. बताइए क्या होगा इसका right answer? What is the shortcut key to turn off bullets in LibreOffice Writer? तो लिब्रे ऑफिस राइटर में आप जाते हो तो देखिए फॉर्मेट्स में यहाँ पर आपको align text, spacing, list, bullets and number का ऑप्शन मिलता है।
लिस्ट के अंडर में ही आप देखोगे तो यहाँ पर नो लिस्ट का लिए control plus shift plus F twelve का ऑप्शन मिलता है, अनऑर्डर लिस्ट के लिए शिफ्ट प्लस एफ ट्वेल्व का ऑप्शन मिलता है, ऑर्डर लिस्ट के लिए एफ ट्वेल्व का ऑप्शन मिलता है, है ना। तो मीन्स यहाँ पर कई सारी चीज़ें हैं। तो वहाँ पर बात की गई है किसकी, बुलेट लिस्ट की। तो जो बुलेट होती है वो अनऑर्डर्ड होती है, ये बात आपको ध्यान में रखना है, क्योंकि यहाँ पर कहीं बुलेट लिस्ट और ऐसा ऑप्शन नहीं दिया गया है। तो आपको ये याद रखना, यहाँ पर क्या बोला है, बुलेट का। तो बुलेट्स जो होती है वो अनऑर्डर होती हैं और जो नंबर्स होते हैं वो ऑर्डर में होते हैं। तो राइट आंसर यहाँ पर क्या होगा, शिफ्ट प्लस एफ ट्वेल्व, ठीक है। अब नेक्स्ट, सेल को कॉपी करने के लिए आप कंट्रोल की को कब पकड़ेंगे और साथ ही साथ सेल को होल्ड करेंगे। When will you hold the control key and hold the cell to copy the cell? पहला ऑप्शन है when copying more than one cell, जब हम एक से अधिक सेल को कॉपी करेंगे। Few cell are visible in Windows, जब विंडोज में कुछ सेल प्रदर्शित होंगी, विजिबल होंगी। या you do not want to refer to absolute reference, अगर आप एब्सोल्यूट रेफरेंस को नहीं रिफर करना चाहते हैं तब। या do different work between cells and are visible in both windows. बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर सेल को कॉपी करने के लिए। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Option first, when copying more than one cell, जब एक से अधिक सेल को कॉपी करना है तब आप कंट्रोल की को पकड़ेंगे और साथ ही साथ सेल को होल्ड करेंगे। मीन्स जैसे यहाँ पर हमें एक से अधिक सेल करना है तो क्या करेंगे, कंट्रोल कर लेंगे और फिर करते चले जाएंगे। तो देखिए ये पूरा क्या हो गया, सिलेक्ट हो गया, है ना। तो ये आप कॉपी भी कर सकते हो और जहाँ पे रखना है आप पेस्ट भी कर सकते हो, वो सेम टू सेम पेस्ट भी हो जाएगा, है ना। तो ये आप याद रखिएगा। अब नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सी मेमोरी सबसे तेज काम करती है? S RAM, D RAM, S D RAM या नन ऑफ the above. बताइए कौन सी मेमोरी सबसे तेज काम करती है? एस रैम, स्टैटिक रैम जानते ही हो, डी रैम डायनेमिक रैम होती है, एस डी रैम जो है वो एस रैम का ही पार्ट है। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर होगा S RAM. S RAM memory निम्न में से सबसे तेज काम करती है, स्टैटिक रैम होती है। और किस कौन सी मेमोरी को बार बार रिफ्रेश करने की आवश्यकता पड़ती है, यह प्रश्न भी एग्जाम में पूछा जाता है कि ऐसी कौन सी मेमोरी है जिसको बार बार रिफ्रेश करना, तो यह प्रश्न पूछा जाता है कि ऐसी कौन सी मेमोरी है जिसको बार बार रिफ्रेश करने की आवश्यकता पड़ती है, तो वो होती है डी रैम, ठीक है। अब नेक्स्ट, निम्नलिखित सभी पोस्ट स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर से संबंधित हैं सिवाय निम्न में से ऐसा कौन है जो स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर से संबंधित नहीं है, यह आपको बताना है। वर्कशीट, सेल, फार्मूलाज या वायरस डिटेक्शन।
तो देखिए यहाँ पर सेल संबंधित है ही है, है ना, वर्कशीट भी है, फार्मूलाज भी है, लेकिन वायरस डिटेक्शन ये स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर का काम नहीं है, तो ऑप्शन डी इज राइट। अब नेक्स्ट, इनसाइक्लोपीडिया के लिए निम्न में से कौन सी वेबसाइट सबसे उत्तम है? Which of the following website is best for encyclopedia? Google, Ask, Wikipedia या फिर याहू। बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर, है ना। तो यहां पर देखिए राइट आंसर क्या हो जाएगा, विकीपीडिया। विकीपीडिया। अब विकीपीडिया से संबंधित भी क्वेश्चन पूछे आते हैं, क्या है विकीपीडिया? तो विकीपीडिया आपका क्या है, एक फ्री इंसाइक्लोपीडिया है, है ना, फ्री ऑनलाइन इंसाइक्लोपीडिया है, जहां पर आप क्रिएट कर सकते हो, एडिट भी कर सकते हो, कोई भी टॉपिक पर अगर आपको लिखना है तो आप लिख सकते हो, ठीक है। अब एग्जाम में पूछा था कि भाई विकीपीडिया कब डेवलप हुआ, है ना, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट एग्जाम में पूछता है कि भाई विकीपीडिया कब डेवलप हुआ, बताइए। इसके फाउंडर कौन है, ये भी आपसे पूछा जाता है कि भाई इसके फाउंडर कौन है, फर्स्ट एडिट कब हुआ, तो 15 जनवरी 2001 को, 15 जनवरी 2001 को पहली बार विकीपीडिया में एडिट हुआ है, ठीक है, पहली बार डेवलप हुआ था। तो ये थे आज के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। मैं आशा करता हूं कि आज की यह क्लास आपको पसंद आई होगी। अगर आपको यह क्लास पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, कमेंट्स करके जरूर बताइए कि क्लास आपको कैसी लगी, आपके जो भी सुझाव हों, जो भी आपका रिव्यू हो, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय।